स्टूडेंट्स, आज हम बीए पार्ट वन प्रमुख भारतीय राजनीतिक विचारक में manu के विचारों का अध्ययन करेंगे। इससे पहले हम manu का जीवन परिचय, manu के द्वारा दिया गया साप्तांक सिद्धांत, राज्य का साप्तांक सिद्धांत तथा राजा के कार्य और कर्तव्य, इनका हम अध्ययन कर चुके हैं। आज हम आगे बढ़ते हुए राजा के कर्तव्य पढ़ेंगे। स्टूडेंट, जैसा कि हमने अपने पहले वीडियो में पढ़ा था कि manu ने मनुस्मृति में बताया है कि जो राजा है वो ईश्वर तुल्य है, अर्थात हर व्यक्ति को राजा की आज्ञा का पालन करना आवश्यक है क्योंकि राजा ईश्वर का अवतार है। तो उसी आधार पे आज हम आगे बढ़ते हुए राजा के जो कर्तव्य manu ने बताए हैं वो हम देखेंगे। manu का विचार है कि राजा को जन इच्छाओं एवं आकांक्षाओं पर खरा उतरने के लिए हर संभव कोशिश करनी चाहिए और ऐसा करना उसका परम धर्म है जिसकी अवहेलना उसकी शक्ति को कमजोर कर सकती है। अतः राजा की प्रतिष्ठा बढ़ाने के लिए उसने विभिन्न कर्तव्यों का उल्लेख किया है जो कि इस प्रकार है। पहला है, शस्त्र, धन धान्य, सेना, जल आदि से परिपूर्ण पर्वतीय दुर्ग से हर प्रकार से सुरक्षित रहें। अर्थात हमने देखा था दुर्ग भी कई प्रकार के होते हैं, धानवन दुर्ग, वन दुर्ग, जल दुर्ग। तो जो दुर्ग हैं वो ऐसी स्थिति पर हमारा होना चाहिए, इस जगह पर होना चाहिए जिससे कि अपने आप ही उसकी रक्षा हो, क्योंकि अगर जल के पास अगर दुर्ग हो तो कोई भी प्रकार की जो सेना है वो डायरेक्ट अटैक नहीं कर पाएगी। तो शस्त्र, धन धान्य, सेना, जल आदि से परिपूर्ण पर्वतीय दुर्ग से हर प्रकार से सुरक्षित रहें। मतलब राजा को चाहिए कि अपनी सुरक्षा को बना के रखे। नेक्स्ट है, राजा स्वजातीय तथा पूर्ण रूप और गुण से संपन्न स्त्री से विवाह करे। मतलब राजा की जो पत्नी हो वो सर्वगुण संपन्न होनी चाहिए। राजा नियम पूर्वक यज्ञ आदि करवाता रहे तथा ब्राह्मणों को धन प्रदान करता रहे। प्रजा पर अनावश्यक कर भार न लगाएं। विभिन्न राजकीय कार्यों के लिए विभिन्न अध्यक्षों की नियुक्ति करें। राजा रणभूमि में इंच मात्र शिथिलता न दिखाकर संपूर्ण शक्ति से युद्ध करे ताकि मृत्यु के पश्चात स्वर्ग के दरवाजे राजा के लिए खुले रहें। राजा अपने राज्य के विस्तार की हर संभव कोशिश करे। अपने सैन्य बल और पौरुष का राजा सदैव प्रदर्शन करता रहे। गोपनीय बातों और राजकार्यों को सदैव गुप्त रखे तथा शत्रुओं की कमजोरियों को जानने की सदैव लगन राजा में होनी चाहिए। अपने मंत्रियों के साथ राजा विनयपूर्वक व्यवहार करे और गुप्तता तथा शक्ति को सक्रिय रखे। राजा लोक कल्याण के अपने दायित्व के निर्वहन हेतु हर संभव दृढ़तापूर्वक प्रयास करता रहे।
राजा की आर्थिक उन्नति को सुनिश्चित करें तथा राजा प्रजा की रक्षा करे और कर संग्रह करे। manu राजा को परामर्श देता है कि वह प्रजा पर करों का अनावश्यक बोझ ना डाले। राजा व्यक्तियों को स्वधर्म का पालन करने के लिए बाध्य करे। कूटनीति पूर्वक परराष्ट्र संबंधों को संचालन करे, जिसका एकमात्र आधार राष्ट्रीय हित होना चाहिए। तो इस, इस प्रकार से manu ने मनुस्मृति में राजा के लिए जो कर्तव्य बताए हैं वो हमने ये देखे हैं। अब नेक्स्ट आता है कि क्या manu का जो राजा है वो निरंकुश हो सकता है? क्योंकि manu ने राजा को बहुत सारी शक्तियाँ दी है। manu ने राजा को सबसे सर्वोच्च स्थान अर्थात ईश्वर तुल्य माना है। हर व्यक्ति का यह कर्तव्य है, ये धर्म है कि वो राजा की इच्छाओं का पालन पर करे, राजा के द्वारा बताए गए कानूनों पर चले और उनका अच्छी तरह से पालन करे। तो एक प्रश्न अभी आता है कि क्या जो manu का राजा है वो निरंकुश हो सकता है, स्वेच्छाचारी हो सकता है? तो उपयुक्त विवेचन से यह स्पष्ट होता है कि manu द्वारा राजा पर नियंत्रण की कोई व्यवस्था नहीं की गई है, लेकिन फिर भी हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि राजा निरंकुश हो सकता है। उसके ऊपर कई प्रकार की ऐसी बाध्यताएँ हैं, ऐसी चीज़ें हैं जिनसे वो चाहते हुए भी निरंकुश नहीं हो सकता। वो क्या है? उससे पहला आता है धर्म का नियंत्रण। तो manu का राजा जो है वो धर्म से दबा हुआ है। कैसे? manu राजा को धर्म के अधीन रखता है। वह इस बात पर बल देता है कि राजा सदैव प्रजा के कल्याण तथा उनकी रक्षा करे। manu शासक तथा धार्मिक नियंत्रणों की व्यवस्था करके उसकी स्वेच्छाचारिता पर अंकुश लगाता है। इस प्रकार manu राजा पर नैतिक नियंत्रण के द्वारा उसे सदैव जन कल्याण के लिए प्रेरित करते हैं। manu ने राजा को चार पुरुषार्थ बताए हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। manu का मानना है कि राजा को हमेशा इन पुरुषार्थों का पालन करना चाहिए और इन्हीं के ऊपर चलना चाहिए, राजधर्म का पालन करना चाहिए। नेक्स्ट है संस्थागत निर्णय, संस्थागत नियंत्रण। manu इस बात पर बल देता है कि राजा अपने प्रशासनिक कार्यों में सहयोग से परामर्श,
नुकसान।
परामर्श के लिए मंत्रियों की नियुक्ति करे और उसके लिए मंत्रियों एवं अन्य शासकीय अभिकरणों से मंत्रणा प्राप्त करना आवश्यक है। राजा के लिए दंड विधान। मनुस्मृति के नवम अध्याय में लिखा गया है कि दंड ही समस्त प्रजा का शासन करता है। जब प्रजा सोती है तो दंड जागता है। अतः दंड को न्याय व्यवस्था का अभिन्न अंग मानते हुए manu ने शासक एवं शासन को इसके अधीन माना है। दंड का प्रयोग राजा स्वविवेक से करता है और ऐसा न करने पर वह स्वयं भी नष्ट हो जाता है। इस प्रकार राजा स्वयं दंड का भागी बनता है।
नाम क्या है?
ठीक है, तो इस प्रकार से राजा राजा को दंड देने का अधिकार है, लेकिन ऐसा नहीं है कि राजा अगर कोई गलत कार्य करता है तो राजा को दंड नहीं मिलेगा। अगर राजा के द्वारा कोई ऐसा कार्य किया जाता है तो राजा को भी दंड दिया जाएगा। नेक्स्ट है राजा के व्यक्तिगत गुण और दिनचर्या। तो मनुस्मृति में manu राजा को हर कसौटी पर खरा उतारने के लिए ये बताता है कि राजा को उसको दिशा भटकने से रोकता है। manu राजा को ये स्पष्ट निर्देश देता है कि वह ऐसे कार्य न करे जिससे जनहित पर प्रतिकूल प्रभाव पड़े। इस प्रकार manu राजा को सर्वशक्तिमान, सार्वभौम, सर्वोच्च मानते हुए भी उसकी निरंकुशता को कभी भी वह स्वीकार नहीं करता है। उसका मत है कि राजा का मुख्य ध्येय जन कल्याण के कार्यों को संपादित करना है। राजा अपनी प्रजा के साथ संतान के तुल्य व्यवहार करे और उसके कष्टों के निवारण के लिए हर संभव प्रयास करे। तो स्टूडेंट, इस प्रकार manu ने राजा को सर्वोच्च पद दिया है, सर्वशक्ति माना है, सर्वशक्तिशाली माना है, लेकिन साथ ही उसने राजा की स्वेच्छाचारिता को कंट्रोल करने के लिए उसके ऊपर कई सारे बैन लगाए हैं, जैसे कि धर्म का नियंत्रण, संस्थागत नियंत्रण, मंत्रियों मंत्रियों की संख्या, मंत्रियों की जो मंत्रिपरिषद है उसका गठन, राजा के लिए दंड का विधान और व्यक्तिगत और व्यक्तिगत गुण और उसकी दिनचर्या। तो इन सभी के आधार पर ये स्पष्ट हो जाता है कि जो manu का राजा है, भले ही वो ईश्वर तुल्य है, लेकिन वो स्वेच्छाचारी या तो निरंकुश नहीं हो सकता। अब आता है मंत्रिपरिषद। तो manu का मत है कि प्रशासनिक कार्यों की अधिकता के चलते या राजा अपने दायित्वों का निर्वाह भली भांति नहीं कर सकता है, अतः विभिन्न कार्यों में सहयोग के लिए योग्य एवं अनुभवी मंत्रियों की आवश्यकता होती है, जो राजा को समय-समय पर विभिन्न विषयों पर सलाह देते हैं और वह इनके विचारों को सम्मान देते हुए ठोस नीतिगत निर्णय लेते हैं। इसके अलावा मंत्रियों के अभाव में अत्यधिक कार्यभार की आड़ में राजा स्वेच्छाचारी निर्णय ले सकता है, उसके निरंकुश बनने का भय हो जाता है। इस प्रकार manu व्यापक प्रशासनिक योजना एवं आगे की रणनीति के मद्देनजर मंत्रिपरिषद की रचना प्रस्तुत करता है, जिससे अपनाकर राजा और प्रजा दोनों ही लाभान्वित हो सकते हैं। manu के अनुसार राजनीतिक संगठन में मंत्रिपरिषद का विशेष महत्व है। manu संपूर्ण सामाजिक संगठन का आधार वर्ण व्यवस्था को मानते हैं, जिसमें manu ने जो वर्ण व्यवस्था है उसको चार भागों में बांटा है और सबको उन्होंने अपने अपने कार्य सौंपे हैं। तो इस प्रकार manu ने जो राजा के लिए मंत्रिपरिषद तैयार की है, उसका एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये कह ये हम कह सकते हैं कि जो मंत्री होंगे वो मंत्रणा करेंगे और उससे जो राजा है उसकी स्वेच्छाचारिता पर अंकुश लगा रहेगा, क्योंकि कोई भी निर्णय जो होगा उस केवल राजा की इच्छा से नहीं होगा, उसमें सभी लोगों की सहभागिता होगी। राजा के द्वारा कोई अगर निर्णय लिया जाता है तो उसमें मंत्रियों की भी सलाह मशवरे की आवश्यकता होगी, ठीक है। नेक्स्ट आता है मंत्रियों की संख्या। तो manu ने साधारणतः मंत्रियों की संख्या सात या आठ रखने पर बल दिया है, कोई फिक्स नहीं है। महाभारत में चार वर्णों में कुल मिलाकर सैंतीस सदस्य मंत्री परिषद में सम्मिलित किए गए थे और शुक्र नीति सार में शुक्र ने दस मंत्रियों का उल्लेख किया है। तो यदि आपके क्वेश्चन आता है कि manu के अनुसार संख्या कितनी होनी चाहिए मंत्रियों की, तो आप सात या आठ लिख सकते हो। अब आता है स्टूडेंट्स मंत्रियों की योग्यता। तो जैसा कि हमने देखा है कि मंत्री परिषद में जो मंत्री हैं वो होंगे तो राजा की स्वेच्छाचारिता पर रोक लगेगा। तो अब उसकी योग्यता के बारे में पढ़ते हैं कि राजा के विभिन्न कार्यों को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए जो विभाग है उनको उसमें बांटा गया है कि कौन सा मंत्री किस विभाग को देखेगा, कौन सा मंत्री किस विभाग को देखेगा। उससे क्या होगा, विभागों में विभाजित करने से क्या होगा, एक तो जो कार्य होगा वो बहुत सुगमता से होगा। यदि कोई भी निर्णय लिया जाना है तो उस पर्टिकुलर विभाग से जानकारी ली जाएगी और उसके आधार पर उसका निर्णय लिया जाएगा। तो जो मंत्री होने चाहिए वो उसके लिए एकदम योग्य होने चाहिए और ऐसे मंत्रियों का चयन किया जाना चाहिए जिनके ऊपर राजा को पूरी तरह से विश्वास हो, जिससे कि मंत्रणा जब की जाए तो जो मंत्री हैं वो मंत्रणा को और मंत्री परिषद की गोपनीयता को बनाए रखे, जिससे कि जो लिए गए निर्णय है वो बाहर न जाएं। तो मंत्रियों में योग्यताएं होनी आवश्यक हैं। अब आता है मंत्रियों की शक्तियां और उसके कार्य। तो मंत्रिपरिषद के सदस्य अपने अपने संबंधित विभागों के मुखिया या प्रधान होते हैं, जैसा कि हमने भी देखा। मंत्री समय समय पर राष्ट्रीय महत्व के विषयों एवं संकट काल की अवस्था में राजा को मंत्रणा देंगे। किसी महत्वपूर्ण रणनीति में उठाए जाने वाले कदम के संदर्भ में निर्णय लेने में सहयोग देंगे। मंत्री राज्य कर्मचारियों का निरीक्षण करके उन्हें आवश्यक निर्देश देंगे। मंत्रियों का दायित्व है कि वे प्रजा को सही परामर्श देंगे और प्रजा के संकटों को दूर करने का प्रयास करेंगे। मंत्री राजा की प्रत्येक गतिविधि पर नजर रखेंगे और उसे निरंकुश होने से रोकेंगे। तो स्टूडेंट्स, ये इस प्रकार से हमने राजा की जो मंत्री परिषद है उसके कार्य, शक्तियाँ, योग्यताएं, मंत्रियों की संख्या और मंत्री परिषद, और साथ में हमने राजा पर किस प्रकार से नियंत्रण रखा जा सकता है या तो राजा को किस प्रकार से स्वेच्छाचारी होने से रोका जा सकता है, और साथ ही राजा के कर्तव्य, राज्य के कुशलतापूर्वक संचालन के लिए राजा में किस प्रकार के गुण होने चाहिए जिससे कि एक लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना हो। ये सब आज हमने देखा। नेक्स्ट वीडियो में हम इससे आगे का पढ़ेंगे। Thank you.